कि अगर आप सेकंड हैन्ड आपको सैंन संग का कोई भी मोबैल अगर ले रहे हो तो यह भी वीडियो पुल। इससे आपको मैं आपको बताने वाला हो कि अगर आप Samsung का mobile लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको इसकी जो भी screen है वो ठीक है या नहीं यह देखनी जरूरी है अगर आपकी screen ही ठीक नहीं होगी तो आपको problem आ सकती है तो कैसे आप अपने screen को ठीक है या नहीं वो चेक कर सकते हो यह मैं आपको इस video बताने वाला हो तो गाई इसके लिए सबसे पहले अपने mobile में जो है वो phone dialer को open करना है और यहापर आपको simply code type करना है star has zero star has यहापर बहुत सारे options आपके सामने आने वाले है यहापर आपको simply touch को जो है उस पर आपको simply click करना है और यहापर जो भी आपको यहापर जो है वो इस तरीके से आपको जो है वो type करना है जहाँ जहाँ पर आपको green दिखाई दे रहा है वहाँ पर इस screen की जो है वो problem नहीं है अगर आपको यहाँ पर कोई भी जो है वो green नहीं दिखाई देता वहाँ पर आपके screen की जो भी है वो problem है तो यहाँ पर आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हो कि मुझे मेरे डिवाइस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो इस तरी के से आप भी अपने डिवाइस की जो भी स्क्रीन की प्रॉब्लम है वह देख सकते हो वीडियो चलेकर लाइक जूर करना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक स्क्राइब भी जरू करना मिलते हैं कले वीडियो में